इन दिनों anupama में छोटी अनु के साथ साथ माया और पारितोष का एंगल भी जोड़ दिया गया है। बीते दिन anupama में दिखाया गया कि तोशु की तबीयत बिगड़ने पर उसे अस्पताल में भर्ती कराया जाता है। खबर मिलते ही anupama और अनुज भी भागकर वहां पहुंचते हैं, लेकिन वहां उसे देख बा हमेशा की तरह ताना देना शुरू कर देती है। anupama में जल्द ही दिखाया जाएगा कि पारितोष की तबीयत के लिए वनराज और anupama सहित पूरा परिवार चिंता में होता है। वहीं डॉक्टर बताते हैं कि वह लकवे का शिकार हुआ है। यह सुनते ही anupama बेहोश हो जाती है। पारितोष की हालत सुनते ही अनुज anupama को सलाह देता है कि वह अभी तोशु के साथ रहे और उसका ख्याल रखे। anupama में दिखाया जाएगा कि छोटी माया से भी उसके स्कूल जाने के लिए कहती है। ऐसे में अनुज माया के लिए अपनी कार का दरवाजा खोलता है और माया उसके साथ आकर बैठ जाती है। वहीं तभी anupama वहां पहुंच जाती है और माया को अनुज के साथ देख लेती है। उसे यह सब देखकर धक्का लगता है। दूसरी तरफ बरखा भी anupama के दर्द को कुरेदने की कोशिश करती है और कहती है कि यहाँ हमारे साथ साथ माया भी मौजूद है। Rupali Ganguly स्टारर anupama में एंटरटेनमेंट का तड़का तब लगेगा जब माया छोटी अनु के साथ साथ अनुज से भी नजदीकी बढ़ाने की कोशिश करेगी। शो के प्रोमो वीडियो में दिखाया गया कि छोटी अनु अपने ड्राइंग में माया, अनुज और anupama तीनों की तस्वीर बनाती है, लेकिन अनुज वहां से माया को छुपा देता है। वहीं अनुज के जाते ही माया anupama का पत्ता काटकर केवल अनुज और माया की तस्वीर रखती है। इस चीज को लेकर माना जा रहा है कि माया अब छोटी के साथ साथ अनुज से भी नजदीकी बढ़ाएगी।